यह मैंने टीवी आउन किया और यहां पर कैची पिक्सल लिखा हुआ है और यह कैची पिक्सल पे ही लिखा हुआ रह जाता है उस ताइब के फॉल्ट को हम कहते हैं यह तक इन लोगो हो गया यह तक चुका है इस फॉल्ट को हम कैसे दूर करेंगे आएए देख लेते हैं इस का नंबर है tp.ms358.tv802 और इसमें eMMC IC लगी है KLM 8G 1G इसका अबलब 8G डेटा और 1G रैन इस Android बोर्ड के सभी वोल्टेज चेक कर लेते हैं सबसे पहले मैं चेक कर रहा हूँ 12 वोल्ट 12 वोल्ट ओके है 5 वोल्ट ओके है 3.3 वोल्ट सेंडवाइ ओके है 1.5 वोल्ट ग्रैम ओके है तावर आउन के बाद 1.8 वोल्ट जो eMMC में जाएंगे वो अब ओके है Android प्रोसेसर में दो कोर सप्लाई जाती जिसमें से एक Android फॉंक्शन के लिए कोर सप्लाई 1 वोल्ट ओके है दूसरी कोर सप्लाई है 1.2 वोल्ट जो Android प्रोसेसर की नॉर्मल प्रोसेस सिंग के लिए जाती है यह सप्लाई भी ओके है अब मैं eMMC IC निकाल लोगा मेरे पास अपडेट फाइल है लेकिन उसमें क्या है कि मुझे पहले pen drive की फाइल अपडेट करने से पहले eMMC की डेटा रीट कर लेने चाहिए बैक अप लेने कि eMMC IC की डेटा को आप फ्रीड करेंगी बैक अप करेंगी eMMC IC को बोर्ड पे फिक्स करेंगे formatted pen drive में डेटा को कापी करेंगी प्राओ शी शीब करेंगी करेंगी है जार चॉबस करेंगी प्राओ बाल पकापी बेटा प्राओ प्राइल में अपड़्स करेंगी अप्रेट वाली पेंड्राइब पो आप बोर्ड में फिक्स करेंगे इसके बाद बोर्ड को पावर सप्लाई देंगे इंडिकेटर लाइट ब्लिंक हो रही है और यहां आप देख सकते हैं अप्ग्रेट सौट्वेर जो है वो अप्ट्रेड हो रहा है और यहां पर 49-52 परसेंट फोट है प्लीज दूनाट टन ओव पावर सब्सक्राइब अभी इंडिकेटर लाइट स्लो ब्लिंक हो रही है अप कि झाल पावर जो है अब्रेट इंडिकेटर लाइब और दूनाट। अब इंटिकेटर लाइट पास्ट नेक हो रही है इसका मतलब अप्ग्रेड हो चुका है अभी हमें पावर सप्लाइब को आफ करके पैंडराइब निकारके दोबारा पावर आउन करना है रिमोट के थू झाल वीस दोब में, बहुत झाले रे पावर ओ शावर Te अब देख सिखें पहें रहे हैं जिकाल कि मैंने अदू कीबोड और मौस चलाने की यहाँ एक क्रोंगर लगा दिया है ताकि मैं कीबोड से सब्सक्राइब यहाँ पर जर्पाऊ अक्राइब बाइब पर जर्फाइब उत्याँ झाल झाल झाल